साल दो हज़ार तेरह पहली बार दुनिया के सामने एक नाम सामने आया, अबू बकर Al-Baghdadi. ये वही तारीख है जिस दिन Baghdadi ने अपने आप को उत्तरी Iraq के शहर मोसूल की अल नूरी मस्जिद में खुद को खलीफा के तौर पर पेश किया। हालांकि साल दो हज़ार चार से ही वो आतंकी गतिविधि से जुड़ चुका था। दिल में पश्चिमी देशों के लिए गुस्सा पल रहा था। इसके कई सालों बाद Baghdadi एक कहर बन गया और इसमें उसकी बीवी Asma Mohammed ने भी उसका खूब साथ दिया, जिसे Iraq की एक अदालत ने फांसी की सज़ा सुनाई है। अल जजीरा के मुताबिक Asma Mohammed को Yazidi महिलाओं की किडनैपिंग में Baghdadi का साथ देने के आरोप में दोषी पाया गया है, जिसके बाद कोर्ट ने अब उसे फांसी की सज़ा सुनाई है। Asma Mohammed को दो जून दो हज़ार अठारह को सीरिया की सीमा के पास हताय प्रांत में गिरफ्तार किया गया। इस महिला के साथ दस और लोगों की भी गिरफ्तारी हुई थी, जिसमें लीला जबीर नाम की Baghdadi की बेटी भी शामिल थी। Baghdadi की बहन और बहनोई को भी पकड़े जाने की पुष्टि हुई थी। इसके बाद Iraq की सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने बताया कि अस्मा को आतंकवाद विरोधी कानून के तहत हिरासत में रखा गया है। अस्मा ने Yazidi महिलाओं को अपने घर में छिपाया और बाद में उन्हें आईसिस को सौंप दिया। साल दो हज़ार चौदह में आईसिस ने महिलाओं को जबरन वैश्यावृत्ति में धकेल दिया, जहां पर आए दिन उनके साथ रेप होता। कई महिलाओं ने अस्मा पर गंभीर आरोप लगाए हैं, लेकिन अस्मा ने इन सारे आरोपों को खारिज कर दिया है। आपको बता दें कि अबू बकर Al-Baghdadi ने साल दो हज़ार चौदह में इस्लामिक स्टेट की बुनियाद रखी और आईसिस का लीडर बन सीरिया और Iraq के एक बड़े इलाके पर कब्जा कर लिया। Baghdadi के एक इशारे पर इसके लड़ाके कई हत्याओं को अंजाम दे चुके हैं। दहशत का दूसरा नाम बन चुके Baghdadi को अमेरिका ने सत्ताईस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को स्पेशल ऑपरेशन के जरिए सीरिया में घुसकर मौत के घाट उतार दिया था। वैसे Baghdadi का जन्म Iraq के सामराई शहर में एक सुन्नी परिवार में हुआ था। Baghdadi का असली नाम इब्राहिम अव्वाद इब्राहिम अल बद्री था। उसे बचपन से ही धार्मिक चीज़ों से लगाव था। उसने बगदाद यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएशन किया और बाद में पी एच डी भी की। फिर कुछ सालों तक उसने एक इमाम के तौर पर काम किया। इसके बाद साल दो हज़ार तीन में अमेरिका ने Iraq पर हमला किया और तानाशाह सद्दाम हुसैन का तख्ता पलट किया। Baghdadi ने इसे Iraq के लिए खतरा माना और अमेरिका से बदला लेने की ठान ली। इसके बाद Baghdadi ने खुद का एक छोटा आतंकवादी संगठन बनाया। इस संगठन ने अमेरिकी और पश्चिमी देशों को निशाना बनाना शुरू कर दिया। लेकिन साल दो हज़ार चार में अमेरिकी सेना ने Baghdadi को गिरफ्तार कर लिया और दस महीने कैद में रखने के बाद उसे छोड़ दिया। यहाँ से रिहा होने के बाद Baghdadi अलकायदा में शामिल हो गया। साल दो हज़ार छह में वो ए क्यू आई के संगठन मुजाहिद शूरा काउंसिल से जुड़ गया। इसी साल ये संगठन इस्लामिक स्टेट ऑफ Iraq में तब्दील हो गया और Baghdadi उसके सलाहकार शूरा काउंसिल का हिस्सा बन गया।
अमेरिका ने साल दो हज़ार दस में इस संगठन के नेता अबू उमर Al-Baghdadi और उसके करीबियों को मार डाला। इसके बाद Baghdadi इसका प्रमुख बन गया। यहीं से उसने इस्लामिक स्टेट ऑफ Iraq को बढ़ाना शुरू किया। साल दो हज़ार तेरह में इस संगठन ने सीरिया में राष्ट्रपति बशर अल असाद के खिलाफ लड़ाके भेजकर और वहां अल नुसरा संगठन की स्थापना की। अप्रैल दो हज़ार तेरह में Baghdadi को Iraq और सीरिया में बढ़त मिली। यहीं से उसने I S की स्थापना की। जून दो हज़ार चौदह के आते आते I S ने Iraq के ज़्यादातर हिस्सों पर कब्जा कर लिया और दहशत फैलाया। ब्यूरो रिपोर्ट, crime Tak.